हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को Subscribe करना ना भूलें। हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं InputDevice के बारे में। InputDevice क्या होता है, टाइप ऑफ InputDevice देखेंगे और एक एक InputDevice को हम डिटेल में इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आज इस वीडियो लेक्चर को देखने के बाद आपको InputDevice में कभी कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। अब आप यहाँ पे देखिए कंप्यूटर। अगर आपसे पूछा जाए कि एक कंप्लीट कंप्यूटर होने के लिए क्या-क्या चाहिए, तो आप कहेंगे keyboard, mouse, CPU and monitor. लेकिन इसे बोलते क्या है? इसे कहते हैं Parts of Computer. और Parts of Computer में क्या-क्या आते हैं? InputDevice, प्रोसेसिंग डिवाइस और आउटपुट डिवाइस। InputDevice से हम अपने कंप्यूटर को इनपुट देते हैं, फिर कंप्यूटर उसे प्रोसेस करता है, then हमें आउटपुट मिल जाता है। तो आज इस वीडियो लेक्चर में हम InputDevice के बारे में डिस्कस करेंगे। आने वाले वीडियो लेक्चर्स में हम प्रोसेसिंग डिवाइस और आउटपुट डिवाइस को डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले InputDevice होता क्या है? InputDevice वो डिवाइस है जिससे हम अपने कंप्यूटर में किसी भी डेटा को एंटर करते हैं, उसे बोलते हैं InputDevice. अब टाइप्स में देखिए, keyboard, mouse, scanner, light pen, joystick, touch pad, B C R, O M R, O C R and M I C R. मैंने इस वीडियो लेक्चर में 10 InputDevice के बारे में लिया है। ये पॉपुलर InputDevice है, और भी कई है, लेकिन ये ज़्यादातर जो यूज़ होते हैं। तो अब हम एक एक InputDevice को चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं। सबसे पहला है हमारा scanner. It looked like photocopy machine, it can scan text and image both. ये कैसा दिखता है? जो फोटोकॉपी मशीन होता है उस टाइप का हमारा स्कैनर दिखता है। आजकल तो कई सारे ऐसे स्कैनर आ चुके हैं जिसमें हम साथ में फोटोकॉपी भी कर सकते हैं। जीरोक्स मशीन के साथ में आप ये भी कह सकते हैं आता है। तो जो हमारा स्कैनर होता है इसमें हम इमेज को भी स्कैन कर सकते हैं, प्लस किसी भी टेक्स्ट को भी स्कैन कर सकते हैं। Now question is that कि स्कैनर हमारा InputDevice कैसे है? तो आप यहाँ पे एक पिक्चर देख रहे हैं। अगर आपसे कोई एक फ़ोटो दे आपको और कहे कि इसे कंप्यूटर में ले जाना है, तो ऐसा तो नहीं है कि आप उसे कीबोर्ड के ऊपर रखेंगे या माउस के ऊपर रखेंगे या सीपीयू के ऊपर रखेंगे तो वो कंप्यूटर में चला जाएगा, ऐसा तो नहीं है। तो उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ती है स्कैनर की। स्कैनर से हम अपने फ़ोटो को स्कैन करते हैं और वो वायर के थ्रू हमारे कंप्यूटर से कनेक्ट रहता है, तो जो हमारा फ़ोटो है वो क्या होता है, सीधा कंप्यूटर में एंटर हो जाता है। तो जो हम फ़ोटो एंटर करें तो वो किससे कर रहे हैं? स्कैनर से। तो स्कैनर क्या है? एक InputDevice है। InputDevice के थ्रू ही हम किसी भी डेटा को अपने कंप्यूटर में एंटर करते हैं। तो अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि स्कैनर हमारा InputDevice है और वो किसी भी इमेज और टेक्स्ट दोनों को स्कैन कर सकता है। अब हम नेक्स्ट में मूव करते हैं। नेक्स्ट है हमारा कीबोर्ड।
Keyboard is basically a board of keys. एक बोर्ड है समझ लीजिए जिसमें कई सारे कीज लगी हुई हैं। This is one of the primary input device attach to all computer. ये एक प्राइमरी Input device है जो सारे कंप्यूटर से अटैच रहती है। अब यहाँ पे क्वेश्चन है, who is the developer of keyboard? Keyboard को किसने डेवलप किया था? सर क्रिस्टोफर लैथम सोल ने कीबोर्ड को डेवलप किया था। सेकेंड है total number of keys in keyboard 101 से 107, ये एक स्टैंडर्ड आंसर है। आपको कई सारे कीबोर्ड में 104, 105 भी देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद है most popular keyboard QWERTY. QWERTY keyboard जो है हमारा वो मोस्ट पॉपुलर कीबोर्ड है। नाउ क्वेश्चन इज दैट कि इसका क्वेरिटी नाम कहाँ से पड़ा है। तो आप जो देख रहे हैं यहाँ पे कीबोर्ड, कीबोर्ड में देखिए यहाँ से अल्फ़ाबेट स्टार्ट होता है, तो जहाँ से अल्फ़ाबेट स्टार्ट होता है इसी का 6 डिजिट को लिया गया है क्वेरिटी। अब आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, कभी भी आपसे पूछा जाए कि उसका क्वेरिटी नाम क्यों पड़ा तो आप उसे बता सकते हैं कि जहाँ से अल्फ़ाबेट स्टार्ट होती है उसी का 6 डिजिट को लिया गया है और क्वेरिटी कीबोर्ड ही हमारा मोस्ट पॉपुलर कीबोर्ड है। अब हम देखेंगे लेआउट ऑफ कीबोर्ड। कीबोर्ड के कुछ कीज़ हैं जिनके क्या-क्या यूज़ है, क्या-क्या फंक्शन है, ये अब हम देखेंगे। तो सबसे पहला है हमारा alphabetical keys A to Z. A to Z जैसे हमारा अल्फ़ाबेट होता है उसी तरह से कीबोर्ड में भी हमारा अल्फ़ाबेट ए टू जेड है और 26 है। उसके बाद सेकंड है हमारा function keys F one to F twelve, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं सारे कीबोर्ड में रहती हैं, जो 12 फंक्शन कीज़ होती है। मैंने एक एक फंक्शन कीज़ को प्रैक्टिकली बताया है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उसे देख लीजिएगा, क्योंकि कीबोर्ड में फंक्शन कीज़ का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। उसके बाद है नंबर कीज़। नंबर कीज़ होती है 0 से 9, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप इसे टोटल कहें तो 10 होती है अगर हम 0 को इंक्लूड करें तो। नेक्स्ट है हमारा कॉम्बिनेशन कीज़। इसमें दो आती है, एक होता है control and shift. Now question is that कि इन्हें कॉम्बिनेशन कीज़ क्यों कहा जाता है। कॉम्बिनेशन कीज़ इसलिए कहा जाता है क्योंकि कंट्रोल एंड शिफ्ट को भी हम कभी भी सिंगल यूज़ नहीं करते हैं। कंट्रोल का यूज़ आप अल्फ़ाबेट के साथ कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपको कोई फाइल सेव करनी है तो आप कंट्रोल एस से कर सकते हैं, आपको कोई टेक्स्ट ऑल सेलेक्ट करना है तो आप कंट्रोल ए कर सकते हैं। इसी तरह से अगर हम शिफ्ट के साथ किसी भी अल्फ़ाबेट को प्रेस करते हैं तो वो क्या होता है, कैपिटल लेटर में लिखाता है। उसके बाद नेक्स्ट है एरो कीज़। एरो कीज़ जो हमारे कंप्यूटर में होती है वो 4 होती है, 4 होती है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारी एरो कीज़ है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा modifier keys, control alt and shift, ये हमारे मॉडिफायर कीज़ है। उसके बाद है टॉगल कीज़, इसमें आती है दो, एक होता है कैप्स लॉक, सेकंड होता है नंबर लॉक। आप कैप्स लॉक कीज़ को यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम कैप्स लॉक को ऑन कर देते हैं तो क्या होता है, जो भी हम अल्फ़ाबेट टाइप करते हैं वो कैपिटल लेटर में आता है। एंड यहाँ पे सेकंड होता है नंबर कीज़, अगर आप इस नंबर कीज़ को ऑन करते हैं तो ही आप इस राइट हैंड साइड के नंबर को यूज़ कर सकते हैं, अगर ये बंद रहे तो हम इन्हें यूज़ नहीं कर सकते हैं।
उसके बाद हमारा स्पेस बार की, it create single space between characters. क्या होता है, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं हमने जो भी लिखा है यहाँ पे एक करेक्टर का स्पेस है, तो इसके लिए हम स्पेस बार कीज का यूज़ करते हैं। और लॉन्ग कीज यहाँ पे मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि कीबोर्ड में अगर देखा जाए तो सबसे लंबी कीज हमारी स्पेस की ही होती है। इसके बाद है हमारा tab key, it gives the more than one space at a time, three to four space between characters. किसी भी करेक्टर में आपको थ्री से फोर स्पेस आपको मिल जाता है। जैसे हम स्पेस से स्पेस बार की से हमें क्या होता है, जैसे हमें यहाँ पे देखिए इट गिव्स के बीच में एक करेक्टर का स्पेस मिला है, लेकिन इसी तरह से अगर आपको इट के बाद तीन चार करेक्टर का स्पेस चाहिए तो आप वहाँ पे टैब की का यूज़ कर सकते हैं। आप इसे स्केप की से भी कर सकते हैं, लेकिन क्या होगा आपको तीन से चार बार स्पेस की को प्रेस करना होगा, लेकिन टैब की आप एक बार प्रेस करेंगे तो आपको उतना स्पेस मिल जाएगा जिससे आप कोई भी काम बहुत ही फास्ट और इजीली कर सकते हैं। उसके बाद है हमारा enter key, go to next line. अगर आपका कर्सर यहाँ पे है और आप नेक्स्ट लाइन में जाना चाहते हैं, आप यहाँ से कुछ भी लिखना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे सिंपली प्रेस करना है एंटर। एंटर की आप एम एस वर्ड में भी यूज़ करते हैं। अगर आपको सेकंड पेज चाहिए तो आप वहाँ पे एंटर की एंटर की प्रेस करते रहेंगे, एंटर एंटर, तो आपको एक सेकंड पेज मिल जाएगा। उसके बाद है हमारा एस्केप की। इसका क्या काम है, इट कैंसल द ऑपरेशन. किसी भी ऑपरेशन को कैंसिल करने के लिए हम स्पेस की का यूज़ करते हैं। जैसे आपने कोई power point presentation slide show कर रहे हैं तो आपको स्लाइड शो को कैंसिल करना है तो भी आपको वहाँ पे एस्केप कीज का यूज़ करते हैं आप। उसके बाद होता है हमारा page up, it move one page up. अब आप यहाँ पे एग्जांपल ले लीजिए, आपके पास तीन पेज है, आप पेज नंबर थ्री में हैं और आपको टू में जाना है तो आप वहाँ पे अगर पेज अप की का यूज़ करेंगे तो आप सेकंड पेज में चले जाएंगे। इसी तरह से होता है page down, it move one page down. आप पेज नंबर थ्री में हैं, आपको पेज नंबर फोर में जाना है तो आप पेज डाउन की का यूज़ करके जा सकते हैं। उसके बाद है हमारा home keys, it move the beginning of the line. अगर आपका कर्सर यहाँ पे है और आप होम की प्रेस करते हैं तो आपका कर्सर सीधे यहाँ पे चला जाएगा। उसी तरह से है हमारा end key, it move the ending of the line. Cursor आपका कहीं पे भी हो, आप एंड की को प्रेस करेंगे तो आपका कर्सर क्या होगा, यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारा input device है mouse. Mouse is an input device, it is also known as pointing and drawing device. Mouse एक input device है और एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है पॉइंटिंग डिवाइस। अब हम देखेंगे कि माउस को किसने डेवलप किया था, who is the founder of mouse. तो डोगलस एंजेलबर्ट ने माउस को बनाया था।
उसके बाद अब हम देखेंगे फंक्शन ऑफ माउस। माउस के क्या-क्या काम है। तो माउस से आप क्लिक कर सकते हैं, डबल क्लिक कर सकते हैं और इसे लेफ्ट क्लिक भी आप बोल सकते हैं। उसके बाद आप माउस से राइट क्लिक कर सकते हैं एंड फोर्थ है हमारा ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। क्लिक से क्या होता है, आप किसी भी फाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं, डबल क्लिक से आप उसे ओपन कर सकते हैं। राइट क्लिक से क्या होता है, किसी भी प्रोग्राम का प्रॉपर्टी चेक कर सकते हैं आप। उसके बाद आता है हमारा ड्रैग एंड ड्रॉप। अगर आप किसी भी शैप को लिए हैं तो आप उसे अगर एक जगह से दूसरे जगह ले जाना चाहते हैं तो आपको वहाँ पे आप राइट क्लिक या लेफ्ट क्लिक करके नहीं ले जा सकते, आप उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करके ले जा सकते हैं। मैंने माउस के बारे में सेपरेट वीडियो लेक्चर बनाया है जिसमें मैंने आपको पूरा कंप्लीट यूज़ ऑफ माउस बताया है, आप उसे एक बार देख लीजिएगा, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। उसके बाद हमारा InputDevice है joystick. A joystick is an input device, it has a stick to play video game. जो हमारा जॉयस्टिक क्या है, ये स्टिक टाइप का होता है जो वीडियो गेम वगैरह खेलने में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और ये एक InputDevice है। उसके बाद है हमारा लाइट पेन। लाइट पेन को हम कहाँ यूज़ करते हैं, किसी भी सिग्नेचर को रीड करने के लिए। It is pen in which a sensor reads the signature, it is use to make licence. जहाँ लाइसेंस वगैरह बनाया जाता है वहाँ लाइट पेन का यूज़ होता है। किस लिए यूज़ होता है, किसी भी सिग्नेचर को रीड करने के लिए। उसके बाद नेक्स्ट हमारा InputDevice है B C R, bar code reader, इसका फुल फॉर्म होता है। आप इसे सबसे ज़्यादा शॉपिंग मॉल में देख सकते हैं। इसी तरह से मैंने मीनिंग भी उसी से रिलेटेड लिया, आप इसे देखिए, ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। B C R is an input device, it is also known as point of sale scanner. It is used in shopping mall, it reads the bar code that display on product. जो हमारा InputDevice है बी सी आर, ये किसी भी बार कोड को रीड करने के लिए यूज़ होता है। जैसे आप इसे शॉपिंग मॉल में मैंने आपको एग्जांपल दिया, जो हमारा प्रोडक्ट होता है कोई भी, उस पर जो बार कोड लगा रहता है तो इससे एक रेड कलर की लाइट जो जनरेट होती है वो क्या करता है, हमारे बार कोड को स्कैन करता है। तो जो भी प्रोडक्ट रिलेटेड डिटेल रहता है वो क्या होता है, सीधा हमारे सिस्टम में आ जाता है। और आप इस बार कोड को आप एटीएम मशीन में भी देखते होंगे, जब आप अपने एटीएम को डालते हैं ट्रांजैक्शन करने के लिए, तो हम जो ट्रांजैक्शन कर पाते हैं तो वो बार कोड रीडर के थ्रू ही कर पाते हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है O M R, optical mark reader. ये ओ एम आर कहाँ पे यूज़ होता है, ऑप्टिकल मार्क रीडर। आप कोई भी ऑफलाइन एग्जाम देते हैं तो आपको एक जो पेपर दिया जाता है जिसमें आप सर्कल सर्कल करते हैं, गोल गोल जो बनाते हैं, तो वो हम किससे चेक करते हैं उस सीट को, ऑप्टिकल मार्क रीडर के थ्रू। तो मैंने यहाँ पे मीनिंग लिखा है, it is use to read O M R sheet to verify their answer. उस आंसर सीट को वेरीफाई करने के लिए हम ऑप्टिकल मार्क रीडर का यूज़ करते हैं। आपको बस इतना ही यूज़ याद रखना है। एक क्वेश्चन इससे ये पूछा जा सकता है कि जो हमारा ओ एम आर सीट होता है उसे वेरीफाई करने के लिए हम किस मशीन का यूज़ करते हैं, तो आप वहाँ पे बता सकते हैं ऑप्टिकल मार्क रीडर।
उसके बाद है हमारा M I C R, magnetic ink character recognition. ये कहाँ पे यूज़ होता है? ये बैंक में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। जो भी हम चेक देते हैं तो वो चेक हमें एम आई सी आर के थ्रू ही हमारा चेक पास हो पाता है। जैसे यहाँ पे मैंने मीनिंग लिया है, it is used in bank to read the cheques. Cheque को रीड करने के लिए हम कहाँ क्या यूज़ करते हैं? एम आई सी आर मशीन का। Cheques are put inside the M I C R if it recognise, it means सब कुछ अगर सही होता है then the cheque is passed, otherwise it is cancel. उसमें मिलाया जाता है, हमारा सिग्नेचर वगैरह सब कुछ देखा जाता है, उसमें आपका अकाउंट नंबर सही है कि नहीं। जब सारा डिटेल मिल जाता है, रिकॉग्नाइज हो जाता है तो हमारा चेक पास हो जाता है, अदरवाइज क्या होता है, हमारा चेक कैंसिल हो जाता है। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट InputDevice है वो है O C R, optical character recognition. इसका कहाँ यूज़ होता है? आप कोई भी वाटर बिल हो या इलेक्ट्रिसिटी जब बिल देने जाते हैं तो वहाँ पे ऑप्टिकल करेक्टर रिकॉग्निशन का यूज़ होता है। आप यहाँ पे मीनिंग देखिए, it is use to read the character on printed document. किसी भी प्रिंटेड डॉक्यूमेंट के करेक्टर को रीड करने के लिए हम ओ सी आर का यूज़ करते हैं। It is also used in billing system like water bill, electricity bill etcetera. आप जब भी देखते हैं, अगर आप इलेक्ट्रिसिटी बिल या वाटर बिल देते जाते हैं तो जो हमारा पहला होता है, जो हमारा पुराना स्लिप होता है उसे लेके जाते हैं, तो वो हम किसे जो प्रिंटेड, इसीलिए बोला जा रहा है कि प्रिंटेड डॉक्यूमेंट को रीड करने के लिए हम ओ सी आर का यूज़ करते हैं। ज़्यादातर जनरली अब सारे लोग ऑनलाइन कर लेते हैं, लेकिन जो लोग अभी भी नहीं करते उन्हें पता है ओ सी आर का यूज़। आप इसके बारे में यूट्यूब में सर्च कर लीजिएगा कैसे हमारा ओ सी आर काम करता है। उसके बाद है हमारा touch pad. Touch pad likes touch screen, जैसे हमारा मोबाइल का हो गया, कंप्यूटर का हो गया। आप तो कई सारे बैंकों में भी आपको देखने को मिलता होगा, जब आप पैसे जमा करने जाते हैं तो आप टच स्क्रीन के थ्रू उस मशीन का यूज़ करके आप अपने पैसा को जमा कर सकते हैं। तो ये है हमारा टच स्क्रीन। तो ये था हमारा टेन InputDevice के बारे में मैंने डिटेल में डिस्कस किया। अब आने वाले वीडियो लेक्चर में हम processing device and output device के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि आने वाले एक भी वीडियो लेक्चर को आप मिस ना करें।